नमस्ते गाईज, राजे शेफ और नमस्ते रेक और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ एक स्पीड टेस्ट, मल्टि टास्किंग और नान स्टोरिज कमपारिजन शाओमी के रेड्मी वाईवन और रेड्मी नोट 4 के बीच में यह दोनों ही फोन्स शाओमी के हैं और एक तरह से इनकी प्राइजेस भी एक दूसरे से ओवरलाप करती हैं लेकिन यह दोनों फोन्स डिफरेंट सेग्मेंट आफ कस्टमर्स के लिए है जो रेड्मी वाईवन है वो एक सेल्फी सेंट्रिक फोन है जिसका फोकल्स उसका 16 मेग पिक्सल सेल्फी कैमरा है और यह प्राइमरिली जो है इंडिया के ओफलाइन मार्केट के लिए बनाया गया है और दूसरी तरफ है रेड्मी नोट 4 यह फोन अब काफी पुराना हो चुका है एक तरफ से 7-8 महीने से मार्केट में है लेकिन यह फोन बहुत ही पॉपुलर है इंडिया में क्योंकि यह उवर ओल एक एक स्माहर्टन है जिसमें आप कोई खामी नहीं निकाल सकते है और इंडिया की जो ओंलाइन स्माहर्टफोन सेल्स होती है उसमें रेड्मी नोट 4 हमेशा कंसिस्टेंटली टॉप पे रहता है specs की बात करें तो जो Redmi Y1 है उसमें एक octa-core Snapdragon 435 chipset है जो कि 1.4 GHz पे चलता है और Xiaomi इस phone का 2 variant इंडिया में बेच रहा है with 3GB RAM and 32GB storage या फिर 4GB RAM and 64GB storage और इस phone में dedicated microSD card slot भी है जो कि Redmi Note 4 में नहीं है और दूसरी तरफ जो है Redmi Note 4 उसमें एक Qualcomm का octa-core Snapdragon 625 chipset है जो कि 2 GHz पे चलता है और इस phone के 3 variants अविलेबल है इंडिया में with 2, 3 या 4GB RAM and 32 या 64GB की storage space के साथ इस वीडियो में हमने जो दोनों ही phones के variant यूज किये है दोनों में ही 3GB RAM और 32GB की storage space है pure specifications के basis पे देखेंगे आप अगर तो जो Redmi Note 4 है वो Y1 से बहुत ही जादा powerful है Redmi Y1 जो है MIUI 8.5 रन कर रहा है Android 7.1 Nougat पे जबकि जो Redmi Note 4 है यहाँ पे वो MIUI 9 रन कर रहा है MIUI 9 और 8.5 के बीच में primarily speed improvement जादा है तो Redmi Note 4 है उसे इस कारण से speed test में एक जरूर advantage मिलेगा तो हमारे speed test में जिसमें 8 applications और games खुलने थे Redmi Note 4 ने 55 seconds लगा है जबकि जो Redmi Y1 है उसने 79 seconds लगा है 24 seconds की difference है दोनों ही phones के बीच में जो की बहुत जादा है जो Redmi Y1 है उसने games लोड करने में कुछ जादा ही time लगा दिया specially asphalted बाद में phone ने छोटे मोटे applications जैसे की Excel और Snapseed को बहुत जल्दी जरूर लोड किया लेकिन तब तक जो Redmi Note 4 था वो से बहुत आगया निकल चुका था हमारे speed test के second comparison में जिसमें ये सारे applications को phone की RAM से वापस लोड किया गया Redmi Note 4 ने 22 seconds लगा है जबकि Redmi Y1 ने 25 seconds लगा है छोटा difference है बट जो Redmi Note 4 है वो use करने में Redmi Y1 से जादा smooth लगते है Redmi Y1 में आप applications load करते time और general browsing करते time कभी-कभी थोड़े skipped frames और stutter जरूर देखेंगे जो कि Redmi Note 4 में एकदम भी visible नहीं है जैसा कि मैंने इस वीडियो के starting में कहा था जो Redmi Note 4 है वो एक overall जादा better और well balanced handset है लेकिन primarily जो ये है इंडिया के online smartphone buyers के लिए है और जो Redmi Y1 है वो एक selfie centric phone है जो कि offline markets के लिए target किया गया है तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो अपने friends और family के साथ ज़रूर share करें और हमाने channel पर subscribe करना ना भूले धन्यवाद